Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है दलित चेतना से क्या अभिप्राय है, इसकी सविस्तार व्याख्या कीजिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दलित चेतना एक प्रति सांस्कृतिक चेतना है, अपितु यह एक वैकल्पिक चेतना भी है, इसलिए इसमें विद्रोह परिलक्षित होता है। इस चेतना की नींव में भारतीय सामाजिक संरचना है, जो न केवल जाति पर आधारित है, अपितु इसे धार्मिक रूप से वैधता प्रदान है। चेतना का संबंध दृष्टि से होता है, जो दलितों की सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और सामाजिक भूमिका की छवि के मतिभ्रम को तोड़ती है। मानवाधिकारों से वंचित, सामाजिक रूप से नकार दिया जाना दलित होना है और उसके अस्तित्व और अस्मिता की लड़ाई अर्थात चेतना ही दलित चेतना है। भारतीय इतिहास में बुद्ध प्रथम ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने वर्ण व्यवस्था को चुनौती दी और उसे अवैज्ञानिक एवं अमानवीय तक कह डाला। श्रावस्ती प्रवास के समय सुनीत नामक एक हरिजन को अपने संग में शामिल करके उन्होंने दलितों के उद्धार का वह मार्ग बताया जो आगे युगों युगों तक दलित मुक्ति का रास्ता बताता रहा। भक्ति काल में दलित संत कवियों में चेतना की अलख जगाता रहा, जो आधुनिक काल तक आते आते डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जैसे विशालतम व्यक्तित्व के रूप में और ज्यादा प्रकाशित हुआ। डॉक्टर अंबेडकर का युग प्रवर्तक व्यक्तित्व और कृतित्व ही आधुनिक दलित चेतना की प्रबल प्रेरणा है। महाराष्ट्र से प्रारंभ हुए दलित साहित्य आंदोलन पर अंबेडकर के विचार और दर्शन का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। दलित चेतना एक प्रति सांस्कृतिक चेतना है, अपितु एक वैकल्पिक चेतना भी है, इसीलिए विद्रोही है। जाति व्यवस्था सामाजिक दुराव के सिद्धांत पर आधारित है, जो हमारे सामाजिक संबंधों को ही नहीं अपितु धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक पक्षों को भी प्रभावित करती है। यह दासता की वह संपूर्ण व्यवस्था है जो हिंदू समाज व्यवस्था में शुरू से ही धर्म प्रधान और अर्थ की दृष्टि से गौण रही है। संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकारों और सुरक्षा कानूनों के बावजूद दलितों को बुनियादी सुविधाओं से वंचित रखने की कोशिश की जाती रही है और इसकी सफलता के लिए हर समय धर्म, परंपरा, संस्कृति का जिक्र करके इसकी निरंतरता के लिए हिंसा, सत्ता और धर्म का सहारा लिया जाता रहा है। दलित चेतना का सीधा संबंध मैं कौन हूँ से व्यापक रूप से जुड़ा हुआ है। चेतना का संबंध दृष्टि से होता है जो दलितों की सामाजिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक भूमिका की छवि को धूमिल करती है। अलग-अलग कालखंडों में यह अलग-अलग रूपों में दिखाई देती है। भक्ति काल के कवियों में इसका रूप अलग है, लेकिन इस चेतना के बीच वहाँ भी उपस्थित है जो कालांतर में ज्योतिबा फूले के संघर्ष के रूप में एक संघर्षशील बौद्धिक रूप में दिखाई देता है। आगे चलकर यह डॉक्टर अंबेडकर के जीवन संघर्ष में एक नए जुझारू रूप में दिखाई देती है, जो दलितों में एक नई चेतना को जगाता है, जिसे मुक्ति संघर्ष की चेतना कहना ज़्यादा उचित होगा। यही चेतना साहित्य की प्रेरणा बनकर दलित साहित्य के रूप में उजागर होती है, जिससे मुक्ति, आज़ादी के गंभीर सरोकार निहित है।
दलित साहित्य के प्रेरणा स्रोतों के रूप में महात्मा ज्योतिबा फूले का सुधारवादी दृष्टिकोण और डॉक्टर अंबेडकर की सामाजिक समानता, हिंदुत्व का विरोध, आर्थिक विषमता को समाप्त करके समानता परक दृष्टि और सांस्कृतिक समस्या के साथ बौद्ध धर्म, उसका दर्शन और दलित पैंथर्स के रूप में देखा जा सकता है। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना दलित चेतना से अभिप्राय के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.